हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपके भी मोबाइल में आपका जो Flipkart एप्लीकेशन है वो वर्क नहीं कर रहा है, यानी कि आपका Flipkart एप्लीकेशन चल नहीं रहा है, तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक कर सकते हैं ये मैं आपको बताने वाला हूँ। वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखिएगा। तो अगर आपके भी मोबाइल में आपका जो Flipkart एप्लीकेशन है वो चल नहीं रहा है, ओपन नहीं हो रहा है, तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक कर सकते हैं ये मैं आपको बताने वाला हूँ। तो वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखिएगा। तो यहाँ पर अगर आपके भी Flipkart में इस तरह का हो रहा है तो आपको क्या करना है, सबसे पहले तो आपको अपने Flipkart को होल्ड प्रेस करना है और जैसे ही आप होल्ड प्रेस करेंगे तो यहाँ पर आपको दिखाई देगा ऐप इन्फो या इस तरह का दिखाई दे, तो यहाँ पर आपको उस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको इस तरह का दिखाई देगा, तो यहाँ पर आपको जाना है फर्स्ट स्टॉप पर क्लिक करना है, यहाँ पर इसको फर्स्ट स्टॉप मारना है। उसके बाद बैक आना है। बैक आने के बाद यहाँ पर आपको जाना है परमिशन पर। परमिशन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको ये लोकेशन वाली परमिशन इसको आपको यहाँ पर अलाउ कर देना है। उसके बाद ये एसएमएस वाली परमिशन इसको भी आपको यहाँ पर अलाउ करना है। बैक आना है। बैक आने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा स्टोरेज यूसेज का, तो उस पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको इसका क्लियर डाटा करना है और क्लियर कैच करना है। उसके बाद बैक आना है। बैक आने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपका जो भी मोबाइल का सेटिंग है उसको आपको ओपन करना है। जैसे दोस्तों आप सेटिंग ओपन करेंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा मोबाइल नेटवर्क का, तो आपको उस पर क्लिक करना है। मोबाइल नेटवर्क को क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको जाना है सिम कार्ड, जो भी आपके मोबाइल में जितने सिम लगे होंगे दो एक, वो यहाँ पर आपको दिखाई देंगे। तो जो भी नेट से सिम से आपका नेट चल रहा है उस पर क्लिक कीजिए। उसके बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा एक्सेस पॉइंट नेम का, तो उस पर क्लिक कीजिए। उसके बाद ऊपर आपको थ्री डॉट दिखेंगे, उस पर क्लिक कीजिए। उसके बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा रीसेट एक्सेस पॉइंट, तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है और रीसेट एक्सेस पॉइंट कर देना है। उसके बाद बैक आना है। बैक आने के बाद यहाँ पर आपको जाना है अपने मोबाइल में आपको एक ऑप्शन मिलेगा एडिशनल सेटिंग, तो आप यहाँ पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा डेट एंड टाइम का, तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर सेट ऑटोमेटिक टाइम, उसको आपको यहाँ पर ऑफ है तो उसको दोनों को ऑन करना है। बैक आना है। बैक आने के बाद यहाँ पर आपको अपने मोबाइल का जो भी प्ले स्टोर है उसको ओपन करना है और यहाँ पर आपको सर्च करना है Flipkart और यहाँ पर आपको अपडेट दिख रहा है तो इसको आपको अपडेट करना है। अपडेट करने के बाद यहाँ पर आपको इसको ओपन करना है। उसके बाद आपको सारी परमिशन को अलाउ करना है। इसके बाद आपका जो भी Flipkart एप्लीकेशन है वो चलने लगेगा। तो इतना सा प्रोसेस रहता है बस इसका। तो यहाँ पर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।